इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों, मेरे पास बहुत कमेंट आ रहे थे भाई के कि PCB बना के दिखाओ किस तरीके से बनाते हैं। तो PCB की दोस्तों जो हम शुरुआत करते हैं वो सबसे पहले करते हैं हम प्रिंट आउट निकलवाने से। हम कंप्यूटर पे जाके ये प्रिंट आउट इस तरीके से निकलवाते हैं। तो देखिए, आपको जो प्रिंट आउट है वो आपको इंक जेट प्रिंटर से नहीं निकलवाना है। ये देखिए, इंक जेट का ही निकला हुआ है, इससे कभी भी आपकी PCB नहीं बनेगी। आपको हमेशा laser printer से ही प्रिंट आउट निकलवाना है, क्योंकि इंक जेट जो प्रिंटर होता है उसके अंदर देखिए ये जो इसमें कलर होता है ये हमारा पेपर सारा पी लेता है। और पेपर जो है आपको हमेशा फ़ोटो पेपर या बटर पेपर जो होता है, जो एक तरफ से पन्नी की तरह होता है चीकना सा, वहाँ से आपको इसको प्रिंट करवाना है। जो एक सूखी साइड होती है वहाँ नहीं इसको प्रिंट करवाना है, यहाँ पर प्रिंट करवाना है। और ये मैंने फ़ोटो पेपर लिया हुआ है। फ़ोटो पेपर थोड़ा मोटा हो जाता है, आपको अगर कहीं पतला फ़ोटो पेपर मिले तो आप उसमें निकलवा सकते हैं, उसमें बनाने में थोड़ी ज़्यादा आसानी होती है। तो देखिए, ये तो इंक जेट प्रिंटर से निकला हुआ है, इससे PCB नहीं बनेगी। आपको हमेशा देखिए laser printer से ही प्रिंट निकलवाना है। laser printer से दोस्तों क्या होता है कि ये जो कलर है हमारा इस पेपर के ऊपर ही रहता है, और जब हम iron से इसे हीट करते हैं तो ये हमारा जो कलर है ये एक PCB पे जाके चिपक जाता है। तो यही मैं आज आपको दिखाऊंगा कि PCB को बनाया कैसे जाता है और इसमें क्या-क्या चीज़ यूज होएगी। तो सबसे पहले आपको जो काम करना है वो करना है आपको laser printer से प्रिंट आउट निकलवाना है। और दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी है दोस्तों कि ये तो मैंने आपको बता दिया कि laser printer से ही आपको प्रिंट आउट निकलवाना है, आपको इंक जेट से नहीं निकलवाना है। और दूसरी चीज़ दोस्तों आप क्या याद रखनी है आपको प्रिंट आउट निकलवाते समय, तो इसमें देखिए ये जो दोस्तों ये जो हमारे वर्ड हैं, ये वर्ड जो हैं हमारे उल्टे लिखे हुए हैं। तो आपको प्रिंट आउट ऐसे ही निकलवाना है कि जब ये वर्ड आपको उल्टे दिखाई दें आपके प्रिंट आउट पे निकले हुए। अगर ये सीधे दिखाई देंगे तो आपका प्रिंट आउट गलत है, क्योंकि ये जब उल्टे हैं इससे क्या होगा कि जब हम इस PCB को इस PCB को इसको इस तरीके से रखेंगे तो ये वर्ड हमारे सीधे हो जाएंगे। तो आपको इसी तरीके से ही इसको निकलवाना है, क्योंकि बहुत से हम पीडीएफ फाइल ऐसी निकाल लेते हैं जिसमें ये प्रिंट जो है हमारा सीधा रहता है। तो आप अपने सॉफ्टवेयर से एडिट करके इसको इस तरीके से कर देंगे तो ये वर्ड जो हैं आपके उल्टे हो जाएंगे। तो आपको उल्टे ही दिखाई देने हैं जैसे ये निकला हुआ है, क्योंकि जब हम इसे इस तरीके से प्रिंट करेंगे तो ये सीधे हो जाएंगे, हमारी PCB में सीधे दिखाई देने चाहिए।
तो देखिए मैंने सिर्फ कोई सर्किट नहीं है ये, मैंने सिर्फ आपको दिखा बना ये वीडियो में दिखाने के लिए कि PCB कैसे बनाई जाती है, वही चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। ये मैंने एक प्रिंट ले लिया इस तरीके से। अब आगे चलते हैं दोस्तों। अब आगे मुझे क्या करना होगा, इस PCB को थोड़ा धोना होगा क्योंकि जिसे कि प्रिंट इसमें थोड़ा अच्छी तरह से चिपक जाए। तो मैं आगे चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि प्रिंट इस पर, इसको पहले मैं धो के आपको लाता हूँ और फिर हम इस पर आयरन करते हैं। आयरन करने के बाद हम धीरे धीरे PCB को बनाना सीखेंगे कि कैसे PCB बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों, अब मैं इस PCB को थोड़ा सा धो लेता हूँ। तो जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ आपको भी बिल्कुल उसी तरीके से ही करना है, और आप अगर कोई अलग तरीके से करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये लोहे वाला थोड़ा जूना है, इसको हम इस तरीके से धोएंगे जो हमारा प्रिंट अच्छी तरीके से चिपक जाए। तो आपको PCB को इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से चमकाना है एकदम, जो आपका प्रिंट अच्छी तरीके से चिपक जाए। तो हमारे वीडियो में कई भाई का कमेंट आया था कि PCB बना के भाई आसान तरीके से दिखाओ कि किस तरीके से PCB बनाते हैं। तो मैंने सोचा कि ये एक छोटी सी ही PCB लेके आपको बना के दिखाऊं कि किस तरीके से हम PCB बनाते हैं। तो इसको अच्छी तरह से मैंने देखिए रगड़ लिया है। अब रगड़ने के बाद इसको मैं थोड़ा धो लेता हूँ। तो ये देखिए ये चमक गई है। अब हम इसको एक कपड़े से पानी को पूछ लेते हैं और फिर आगे चलते हैं इसके और काम के लिए। तो देखिए इसे हमने अच्छे तरीके से धो लिया है। अब मैं इसे पूछ लेता हूँ। तो ये देखिए ये PCB अब हमारी इस तरीके से हो गई है। अब मैं क्या करता हूँ, इसके ऊपर अपना ये प्रिंट आउट रख के मैं सिर्फ अब तो आपको दोस्तों एक प्रैक्टिकल ही करके दिखा रहा हूँ, आप अपना कोई सा भी प्रिंट को चिपका सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से रखने के बाद एक मैंने पेपर ले लिया है। पेपर को इस तरीके से मोड़ देंगे कि ये प्रिंट हमारा हिले ना इस पे से। अब ये देखिए ये मैंने इस तरीके से मोड़ दिया है, ये देखिए इस तरीके से मोड़ दिया है। अब दोस्तों हमें कम से कम इसके ऊपर पाँच से दस मिनट तक आयरन को करना है।
तो अब देखिए दोस्तों, मैंने अपने आयरन को जो है चार नंबर पे रखा हुआ है, मतलब कि एक मीडियम साइज़ पे रखा हुआ है। अब इस पर क्या है दोस्तों, अब मैं धीरे धीरे इस पर आयरन करूँगा और कम से कम मैं इस पर पाँच से दस मिनट करूँगा। लेकिन आयरन को दोस्तों आप इस, आपको इसके ऊपर इस तरीके से रखना नहीं है, आपको इस तरीके से आयरन को चलाते रहना है, क्योंकि अगर आप एक ही जगह रख देंगे तो आपकी जो PCB है वो ख़राब हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों ये दस से पंद्रह मिनट करना है आपको। तो मैं वीडियो को दोस्तों थोड़ा सा रोक रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी अगर मैं ये भी आपको करके दिखाऊंगा। तो मैं दस से पंद्रह मिनट पहले इसे कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ अब आगे क्या करना है। तो अब दोस्तों मैंने देखिए इसमें दस से पंद्रह मिनट आयरन करा है। आप दस से पंद्रह मिनट आयरन करने के बाद क्या है दोस्तों, इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, जो ये थोड़ा ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद हम फिर इसे पानी के अंदर डालेंगे और हमारा जो पेपर इस पर चिपका हुआ है उसको धीरे धीरे आराम आराम से हम उसको छुटाएंगे। तो मैं ज़रा पानी ले आता हूँ और तब तक ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा, फिर उसके बाद देखते हैं इसके अंदर आगे हमें क्या क्या करना है। तो अब देखिए दोस्तों, मैं पानी को ले आया हूँ। अब हम क्या करेंगे, पानी के अंदर हम इसको डाल देंगे। पानी से क्या होगा, पानी के अंदर जब इसका जो पेपर है ऊपर जो वो फूल जाएगा और उसको हम धीरे धीरे हाथ से छुटाएंगे। तो ज़रा मैं इसे पानी के अंदर डाल देता हूँ। ये पेपर जो थोड़ा सा पानी पी लेगा, फिर इसको आराम आराम से हम छुटाएंगे। और दोस्तों आपको क्या करना है, आप देखिए कि इसके अंदर जहाँ पर आपका प्रिंट छूट जाएगा तो आपको क्या करना है, ये देखिए ये परमानेंट जो मार्कर आता है ये मार्कर लेना है। जहाँ से आपको लगे कि प्रिंट कहीं से टूट गया है या छूट गया है तो वहाँ पर आप मार्कर को लगा देंगे। अब मार्कर को लगाने के बाद वहाँ पर आपकी PCB तैयार हो जाएगी। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि आप अपनी PCB इन बिना प्रिंट आउट के मार्कर से बना सकते हैं तो मार्कर से आप दो से तीन लेयर बना के और मार्कर से भी बना के आप PCB को निकाल सकते हैं। अगर आपका कोई छोटा प्रिंट है और आप अपने हाथ से ही बनाना चाहते हैं तो आपको ये प्रिंट आउट की ज़रूरत नहीं है। ये प्रिंट आउट की हमें तभी ज़रूरत होती है जब हम कोई ज़्यादा हैवी PCB निकालते हैं और उससे जो है थोड़ा सर्किट हमारा देखने में अच्छा भी लगता है। तो अब देखिए ये पानी जो हमारा गीला हो गया है ना, ये पेपर जो हमारा गीला हो गया है, अब इसको दोस्तों हम क्या करेंगे, इस पेपर को हम धीरे धीरे से छुटाएंगे इस तरीके से। ये देखिए, तो आप देखते रहिए। दोस्तों मैंने PCB की पहले कोई वीडियो बनाई नहीं थी, तो मेरे पास बहुत कमेंट आते थे कि भाई आप जो है अच्छी तरीके से PCB को बनाना समझाएं, जो हम अपने घर पे ही PCB को बना सकें। तो दोस्तों ये याद रखें, आप इसको बिल्कुल धीरे धीरे आराम आराम से एकदम पेपर को छुटाएं, जो आपका प्रिंट जो है वो छूट के ना आए।
तो दोस्तों मैं इसको थोड़ा आराम आराम से छुटा लेता हूँ और वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ, क्योंकि वीडियो नहीं तो और ज़्यादा लंबी हो जाएगी, क्योंकि अभी तो हमें इसमें और भी काम करना है। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा बंद करके और वीडियो को थोड़ा सा इसको मैं आराम आराम से छुटा के, आपको भी इसी तरीके से बिल्कुल आराम आराम से छुटा के और इसको जैसे देखो इस तरीके से जैसे मैं छुटा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूँ और देखो इस तरीके से ऐसे ऐसे करके आराम आराम से आपको छुटाना है। तो आप दोस्तों मैं वीडियो को थोड़ा सा कट कर देता हूँ और जब मैं इसको पूरा छुटा लूँगा तब आपको दिखाता हूँ फिर उसके आगे आपको क्या करना है। तो देखिए दोस्तों इतना तो मैंने पेपर छुटा लिया है। अब इसके अंदर क्या होगा दोस्तों, जहाँ जहाँ से पेपर आप नहीं छुटा पाए हो तो आप इस तरीके से चिमटी से उसको साफ़ कर सकते हो। जितने भी सुराख है आपको सारे साफ़ करने हैं। उससे क्या है, जब आप इसे केमिकल से धोगे तो यहाँ पर सुराख हो जाएगा और आपको साफ दिखाई देगा, तो आप ड्रिल से जो है इसमें सुराख कर सकते हो। तो देखिए ये मैंने पूरी तरीके से साफ़ कर लिया है। और देखिए जहाँ पर आप बीच के अंदर कोई कागज़ को नहीं छुटा पाए हो तो इस तरीके से चिमटी से उसको ऐसे करके साफ़ कर सकते हो, नहीं तो बाद में उसके अंदर क्या होगा दोस्तों, शॉर्टिंग आ जाएगी, फिर शॉर्टिंग आपको बाद में निकालनी पड़ेगी। इस तरीके से जो है आप ऐसे करके साफ़ कर सकते हो। तो ये PCB, तो ये देखिए PCB जो है तैयार हो गई है। ये मैंने सारे सुराख भी साफ़ कर दिए हैं। आप देखिए इसके अंदर क्या करना है आपको, इसके अंदर आपको थोड़ा सा मैं ज़रा इसे पानी से थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ। तो आप देखिए मैंने जो आपको बताया था कि जब हमारा कोई प्रिंट देखिए ऐसे टूट जाता है तो हमें क्या करना है, उसे मार्कर से इस तरीके से जोड़ देना है, इस तरीके से। मैं ज़रा दूसरा मार्कर ले लेता हूँ। ये देखिए ये जो प्रिंट हमारा टूटा हुआ है इसको मार्कर से ऐसे मार्कर से इस तरीके से इसे जोड़ देना है। जहाँ से आपको लगे कि आपका कोई प्रिंट ब्रेक हो गया है वहाँ पर आप प्रिंट मार्कर से बना देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो अब दोस्तों हम इसको आगे का प्रोसेस करते हैं कि इसको किस तरीके से और करना है। अब जो है इसके अंदर दोस्तों ये प्रोसेस जो है एकदम जो अब हम करेंगे प्रोसेस। अब देखिए मैं इस पानी को ज़रा फेंक देता हूँ और आगे चलते हैं। अब इसके अंदर हमें क्या करना है। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारा PCB का केमिकल है, इसको बोलते हैं दोस्तों ferric chloride. और ये जो है आप चाहे ऑनलाइन भी मंगा सकते हो या कोई इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट है वहाँ पर भी जाके आप इसे ले सकते हो। और दोस्तों ये जो है आपका ferric chloride जो है ये कभी ख़राब नहीं होगा आपको। आप अपनी PCB बना के वापसी इसको बोतल में भर के रख लेंगे तो ये दोबारा भी यूज हो जाएगा, ये कभी दोस्तों ख़राब नहीं होता। बस ये है कि जहाँ पर ये आप मानिए कि ये PCB आपकी अगर 10 से 15 मिनट में बना देता है और जब ये थोड़ा सा PCB बना बना के इसके अंदर थोड़ा ये कॉपर मिक्स हो जाता है तो ये PCB तो बनाता है, लेकिन जो है फिर इसका टाइमिंग बढ़ जाती है, थोड़ा सा और ज़्यादा टाइम लेता है। और जो आप एकदम ताज़ा बना हुआ लाएंगे ना, न्यू जो लाते हैं वो जो है आपका क्या कहते हैं जो वो जल्दी PCB को etching कर देता है। तो देखिए ये ferric chloride मैंने, और ये आपको दोस्तों प्लास्टिक के बर्तन में ही डालना है, स्टील के या लोहे के बर्तन में नहीं, नहीं डालना है, वो बर्तन आपका ख़राब हो जाएगा। तो देखिए अब मैं इसको इस तरीके से इसके अंदर डुबा देता हूँ। तो अब देखिए अब जो है आपको अब इस बॉक्स को आपको इस तरीके से हिलाते रहना है, इस तरीके से, इस तरीके से आपको इसको हिलाते रहना है और आपकी जो PCB है वो बन के तैयार हो जाएगी। और फिर उसके अंदर हम ड्रिल से सुराख करेंगे। और दोस्तों 10 से 15 मिनट बाद आप इसको निकाल के भी एक बार देख लें कि वो कहाँ तक उसका प्रोसेसर प्रोसेस पहुँचा है। और दोस्तों मेरी लैंग्वेज में थोड़ी दिक्कत हो रही हो तो उसके लिए मुझे माफ़ करना दोस्तों। तो दोस्तों इसे हम कम से कम 10 से 15 मिनट करेंगे। तो मैं वीडियो को थोड़ी सी स्किप कर देता हूँ और इसी तरीके से इसको करते रहता हूँ। तो दोस्तों अब हमें कम से कम 15 से 20 मिनट इसको होते हो चुकी है इस तरीके से करते हुए। अब एक बार ज़रा हम PCB को चेक कर लेते हैं कि PCB जो है हमारा उसका प्रोसेस कहाँ तक पहुँचा है।
तो ये देखिए, जब तक आपकी PCB का जो नीचे का कलर है वो ऊपर इस तरीके से ना दिखाई देने लगे तब तक आपको PCB को नहीं निकालना है। तो ये देखिए इसके अंदर जो है अभी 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 जो है कहीं कहीं थोड़ी थोड़ी शॉर्टिंग सी रह गई है, हल्की हल्की। तो हम इसे पाँच मिनट तक और इस तरीके से रखेंगे। पाँच मिनट के बाद हम जो है इसे फिर एकदम से निकाल लेंगे। अभी मुझे कम से कम इसे पाँच मिनट तक और इस तरीके से करना होगा। तो दोस्तों मैं ज़रा इसे पाँच मिनट तक और कर लेता हूँ, वीडियो को थोड़ा सा और स्किप कर देता हूँ और फिर आगे देखते हैं। तो दोस्तों अब हम इसको निकाल लेते हैं, क्योंकि ये PCB तो हमारे किसी काम की है नहीं, मैंने आपको सिर्फ प्रैक्टिकल के लिए ही बना के दिखाई है। तो ये देखिए, ये जो हमारा ferric chloride है ये हमें फेंकना नहीं है, ये हमारा दोबारा फिर यूज होगा। अब दोस्तों मैं इसको जो है थोड़ा सा पानी से धो के ले आता हूँ और पानी से धोने के बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको क्या करना है। तो मैं थोड़ा पानी यहीं पर ही ले आता हूँ, उसको आपको जो है वीडियो थोड़ा और देखने में आसानी होगी। तो ये दोस्तों मैं पानी को ले आया हूँ, इसको मैं थोड़ा सा धो लेता हूँ पानी से। और दोस्तों इसके अंदर आप कमेंट में ये मत कहना कि इसके अंदर कहीं कहीं शॉर्टिंग आ रही है, ये मैंने आपको खाली एक प्रैक्टिकल के लिए ही बना के दिखाई है, जो आप PCB बनाना सीख जाएं। अब इसके अंदर देखिए, अगर आपको लगे कि कहीं अगर हल्की सी शॉर्टिंग है तो उसको आप चिमटी से चिमटी से इस तरीके से साफ कर सकते हैं। और अब देखिए ये PCB हमारी इस तरीके से बन गई है। अब हम क्या करेंगे, इसको ज़रा मैं एक कपड़े से थोड़ा सा पूछ लेता हूँ। ये देखिए ये हमारी सूख गई। अब क्या है दोस्तों, मुझे लेना है thinner. आपने देखा होगा जो नखून पालिश छुटाने के लिए हम thinner का यूज करते हैं, वही thinner है ये। और इस thinner से जो है हम इस कलर को हटाएंगे।
तो ये देखिए मैंने इसको thinner से साफ़ करा, आपके सामने PCB देखिए एकदम से तैयार है। और इसमें दोस्तों अगर आपको देखिए मैंने आपको बताया था कि देखिए जहाँ पर मार्कर से प्रिंट टूट गया था, जब हमने मार्कर करा था तो ये देखिए प्रिंट वापसी जुड़ गया है। मार्कर से जो है जो आपका प्रिंट टूट जाए तो उसको आप मार्कर लगा के यहाँ पर जोड़ सकते हो। अब देखिए इसमें कहीं कहीं ये जो हल्की हल्की शॉर्टिंग है ये आप इस चिमटी से इस तरीके से छुटा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये वाला जो मेरा प्रिंट आउट था, ये वाला जो मेरा प्रिंट आउट था ये थोड़ा सही तरीके से निकला हुआ भी नहीं था। इसमें बीच बीच में प्रिंट आउट के अंदर भी शॉर्टिंग है और आपका प्रिंट आउट थोड़ा खुला खुला अगर रहेगा और एकदम साफ़ रहेगा तो आपकी PCB कहीं भी शॉर्ट नहीं होएगी। तो ये देखिए दोस्तों अब ये PCB तैयार हो गई है। अब इसके अंदर आपको क्या करना है, आपको देखिए जहाँ जहाँ ये निशान दिखाई दे रहे हैं ड्रिल के, वहाँ पर आपको ड्रिल करनी है। तो मैं ड्रिल मशीन दिखा देता हूँ किस तरीके से है और कैसे आप सुराख कर, कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी जो ड्रिल है वो कुछ इस तरीके से आएगी। ये हैंड ड्रिल है दोस्तों, इसमें हाथ से ही करने पड़ते हैं। और देखिए आपको कुछ चार पांच इस तरीके से अपनी बिट ले लेनी है इनकी। फिर आप जो है कोई भी कंपोनेंट लगा सकते हैं। आप अगर डाइबोर्ड या कोई रेजिस्टेंस ज़्यादा वाट की लगाएंगे तो आप डेढ़ नंबर की बिट का यूज कर सकते हैं, और नहीं तो आप जो है एक नंबर की बिट का यूज कर सकते हैं। एक नंबर की बिट में आपकी रेजिस्टेंस और जो क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस है उसके लिए आप ज़ीरो पॉइंट सिक्स या ज़ीरो पॉइंट एक की ये बिट ले सकते हैं। देखिए ये वैसे भी ये बिट आपको ज़्यादा महंगी नहीं मिलेगी, तो आप जो है ये ये वाली मशीन लेके और ये वाली बिट लेके आप इनके सुराख कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको एक सुराख करके दिखा देता हूँ, उससे जो है आपको थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा कि आपको किस तरीके से करना है। क्योंकि जब मैं आपको एक सुराख करके दिखा दूंगा तो आपको एक एक्सपीरियंस हो जाता है कि हमें भी सुराख किस तरीके से करना है। तो ये देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट सिक्स की मैं बिट लगा रहा हूँ। ये क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस के लिए होती है। तो इस तरीके से हम इसको रखेंगे और इस तरीके से हमें इसका सुराख करना है। तो ये देखिए मैंने आपको सिर्फ एक सुराख करके दिखाया है, इस तरीके से आपके सुराख हो जाएंगे और आपकी PCB एकदम कंप्लीट है। तो दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। और दोस्तों ये PCB जो है मैंने खाली प्रैक्टिकल के लिए ही ली है, आप ये मत कहना कमेंट में कि भाई इस PCB के अंदर फिनिशिंग नहीं आई है।
तो अब मैं इनके सारे जिस जितने भी इसके अंदर आपके कंपोनेंट या इसके अंदर आपके मटेरियल यूज होएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, पहला काम आपको क्या करना है, आपको इंक जेट प्रिंटर से नहीं निकलवाना है। पहली चीज़ तो ये ये इंक जेट का है, उससे नहीं निकलवाना है, उसका आपका प्रिंट आउट नहीं बनेगा। आपको प्रिंट आउट निकलवाना है laser printer से। दूसरा काम क्या करना है आपको, आपको ferric chloride केमिकल लेना है। ferric chloride ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। आपको thinner की ज़रूरत पड़ेगी जब आप PCB को पूरी कंप्लीट कर लेते हैं बनाने के बाद। आपको एक iron की ज़रूरत पड़ेगी। इस iron को हमने 10 से 15 मिनट अपनी PCB पे करा है। और फिर आपको ज़रूरत पड़ेगी इस ड्रिल की। तो आपको PCB बनाने के लिए इतना सामान चाहिए और आप अपनी PCB खुद बना सकते हैं। और आप जो मार्कर यूज करेंगे वो मार्कर आपको लेना है परमानेंट मार्कर, परमानेंट ये एक्स्ट्रा मार्कर फाइन। तो परमानेंट जो मार्कर है आपका वही आपको लेना है। तो दोस्तों, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करना।